बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि के जीवन का हाल और साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय जो आपके जीवन को सफल बनाए। लकी नंबर और लकी कलर के साथ में आपको बताएंगे पंचांग और दिन का हाल और ख़ास बात क्या, राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर भगाए। इससे पहले कि मैं राशिफल की शुरुआत करूं, मैं आप सभी से निवेदन करूंगा कि Astro Tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमल नंदलाल तो ये कहता ही है कि पुण्य ज़रूर कमाएं, शेयर ज़रूर करें। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं तो सीधा आ जाइए हमारी वेबसाइट www.astrotak.com पर, मेरे प्रोफाइल पर आकर सीधा सर्विस सिलेक्ट कीजिए और वहीं से मुझे कॉल मिला लीजिए। मुझे आपके कॉल का इंतज़ार रहेगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और राशिफल में सबसे पहले बात करेंगे पंचांग की। तो दिन है बुधवार का, तारीख है 28 जुलाई 2021, श्रावण कृष्ण पंचमी पर चंद्रमा मीन राशि और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे। भाग्यांक रहेगा चार, शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ दिशा रहेगी नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट। राहु काल रहेगा दोपहर को बारह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर दो बजकर नौ मिनट तक। पंचक रहेंगे दिन रात। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह नौ बजकर चार मिनट से लेके सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट तक। और विशेष क्या है, श्रावण पंचमी है, सावन महीने की पंचमी है और इसे ही शिव पंचमी कहा जाता है और पद्म योग भी है, अति विशेष दिन है। और मैंने आपको शुभ समय भी बता दिया है। और ये जो पंचमी है इसके बारे में शास्त्रों में, रुद्र संहिता में, शिव पुराण में बहुत ज़्यादा बखान किया गया है। और एक प्रश्न आपसे, क्या आप कामकाज में सफलता पाना चाहते हैं? आप किसी जगह नौकरी कर रहे हैं, उस नौकरी में सफलता पाना चाहते हैं? क्या आप बिजनेस में सफलता पाना चाहते हैं? क्या कोई आप लाइजनिंग का काम कर रहे हैं, क्या उसमें सफलता पाना चाहते हैं? अगर आप सफलता पाना चाहते हैं मेरे मित्र, तो राशिफल को आखिर तक देखना पड़ेगा, क्योंकि हमारा स्पेशल जो उपाय है वो सफलता से जुड़ा है। हर काम में, कामकाज में सफलता पाने के लिए देखिएगा स्पेशल उपाय राशिफल के आखिर में। तो चलिए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में बारहवां चंद्रमा है मेष राशि वालों। समाज में वर्चस्व बढ़ेगा, लोग सहयोग भी करेंगे, दोस्त सहयोग भी करेंगे, कामों को धैर्य से करेंगे तो सफलता ज़रूर पाएंगे। कार्यक्षेत्र में कुछ बदलाव लाएंगे, काम को बेहतर ढंग से करने का प्रयास भी करेंगे। इस राशि के जो छात्र हैं उनको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। दिन को और अच्छा बनाने के लिए शिव चालीसा का पाठ कर लीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर चार रहेगा, लकी कलर रहेगा नीला आपके लिए। बात करेंगे राशि नंबर दो वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों देखिए ग्यारहवां चंद्रमा है, ऊर्जा से भरे रहेंगे, कोई खुशखबरी भी मिल सकती है। कारोबार में सफलता के योग दिखाई देते हैं। आय के नए साधन विकसित होंगे, जीवन साथी से पूरा सहयोग मिलेगा, पारिवारिक स्थिति भी अच्छी रहेगी। एक विशेष काम करें, किसी भी गरीब कन्या को नाशपाती दान कर दीजिए। लकी नंबर आपके लिए एक रहेगा और लकी कलर रहेगा लाल आपके लिए। बात करेंगे राशि नंबर तीन मिथुन यानी कि जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों मन में कुछ उलझन रह सकती है। दोस्तों की राय कारगर साबित होगी, राय ज़रूर माने उनकी। बुजुर्ग धर्मस्थल के दर्शन करेंगे। दूसरों के मामले में टांग ना अड़ाएं, ये सलाह है आपके लिए। टांग अड़ाएंगे तो कहीं कुछ गड़बड़ हो जाएगी। छात्र मिले हुए बेहतर अवसरों का लाभ भी उठाएंगे। एक विशेष काम करें, ओम वन दुर्गाय नमः, जो वन की यानी कि जंगल की दुर्गा होती है, ओम वन दुर्गाय नमः, इस मंत्र का जाप कर लीजिए, विशेष कृपा होगी। लकी नंबर नौ रहेगा, लकी कलर रहेगा नारंगी आपके लिए। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों आपके काम को पहचान मिलेगी, प्रयास सफल होंगे, दफ्तर में काम की सराहना भी होगी, मजबूत व्यक्तित्व के रूप में उभर कर आएंगे आप। माता-पिता सहयोग करेंगे, आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी आपकी। एक विशेष काम करें, किसी भी एक दो पौधे में जहाँ गमले हैं उसमें थोड़ा सा पानी दे दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर छः रहेगा, लकी कलर रहेगा गुलाबी आपके लिए। बात करेंगे पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। सिंह राशि वालों आज जीवन में कई उतार चढ़ाव आ सकते हैं। सिंह राशि वालों चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा आपको, फैसले लेने में कुछ उलझन हो सकती है। कड़ी मेहनत से फल मिलेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। अष्टम चंद्रमा है, जीवन साथी की उम्मीदों पर आप खरा उतरेंगे। दाम्पत्य जीवन रसिक रहेगा, नए प्रोजेक्ट पर ऑफिस में चर्चा भी हो सकती है। एक विशेष काम करें, पूजा घर में साबुत सुपारी चढ़ा दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर पाँच रहेगा, लकी कलर रहेगा हरा आपके लिए। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी वर्गों की। कन्या राशि वालों देखिए सातवां चंद्रमा है, सेहत अच्छी रहेगी, खान पान पर पर ध्यान देना पड़ेगा आपको, ऊट पटांग खाने से बचना है। आमदनी में बढ़ोतरी के योग नज़र आते हैं, करियर में अच्छे मौके मिल सकते हैं स्टूडेंट्स को। दाम्पत्य को लेकर बेहतर योजनाएं बनाएंगे आप निकट भविष्य में। परियोजनाओं से सहयोग, क्षमा कीजिएगा, परिजनों से आपको सहयोग मिल सकता है। एक विशेष काम करें, हरे पेन से क्रीम लिखकर जला दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर नौ रहेगा, लकी कलर रहेगा नारंगी आपके लिए। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। तुला राशि वालों, देखिए छठा चंद्रमा है, भविष्य की उधेड़ बुन में रहेंगे, रिश्तों को संजोने की कोशिश भी करेंगे। लेन देन में आपको सावधान रहना है और घर के जो जेवरात हैं ना उनको संभाल कर रखें, चोरी चकारी के योग बनते हैं। छठा चंद्रमा है, माता पिता से नोक झोंक के भी योग है, तो दिन ठीक नहीं है, थोड़ा सा शांत रहें और एक छोटा सा उपाय करें, शाम के समय तुलसी पर धूप दीप कर दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर एक रहेगा, लकी कलर रहेगा लाल आपके लिए। बात करेंगे आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, पांचवां चंद्रमा है, तरक्की के कई अवसर प्राप्त होंगे आपको, धन लाभ के भी योग नजर आते हैं, परिजनों से सहयोग भी मिलेगा आपको, जीवन साथी के सहयोग से बड़ी कामयाबी मिलने के योग नजर आते हैं, प्रेम जीवन सफल रहेगा। पंचम चंद्रमा है, दिन को और अच्छा बनाने के लिए किसी भी गरीब कन्या को सिक्के दान कर दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर चार रहेगा, लकी कलर रहेगा नीला आपके लिए। बात करेंगे नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों, अपने आप पर गर्व महसूस करेंगे आप। संतान से खुशखबरी मिल सकती है, हो सकता है संतान को कोई अचीवमेंट मिल जाए। दफ्तर का काम समय से पहले पूरा कर पाएंगे आप। परिवार में आपसी प्यार बढ़ेगा। जीवन साथी के साथ आज कहीं घूमने फिरने, कहीं वॉक वॉक पर ले जाएंगे। प्रेम जीवन रसिक रहेगा, मिलेंगे भी। और उत्तरमुखी होकर आज पूजा पाठ कर लीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर सात रहेगा, लकी कलर रहेगा स्लेटी आपके लिए। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि केप्रिकॉन की। मकर राशि वालों, सेहत फिट रहेगी आपकी, सफलता के लिए कड़ी मेहनत करेंगे। तरक्की में आ रही बाधाएं जो हैं वो भी दूर होंगी। तीसरा चंद्रमा है, कोशिशें सफल होंगी, धन लाभ भी हो सकता है। इंजीनियर्स जो हैं इस राशि के, उनको नौकरी के अच्छे ऑफर भी मिल सकते हैं। दिन को और अच्छा बनाने के लिए मकर राशि वालों, छोटी उंगली पर, ये जो कनिष्ठिका उंगली होती है, इस उंगली पर थोड़ा सा चंदन लगा के मस्तक पर तिलक कर लीजिए, सब कुछ शुभ होगा। बुधवार का दिन है और इसका संबंध जो है छोटी उंगली का, ये बुध से ही है और ये बुध पर्वत है। तो कनिष्ठिका उंगली पर चंदन लगाकर मस्तक पर तिलक कर लीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर तीन रहेगा, लकी कलर रहेगा पीला आपके लिए। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों, सफलता आज कदम चूमने जा रही है आपके। दूसरा चंद्रमा है, तरक्की के बेहतरीन अवसर मिल सकते हैं आपको। कारोबार में बड़ा लाभ हो सकता है आपको। आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रह सकती है, रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है। जीवन शैली में सुधार भी आ सकता है। आप कुछ आज लाइफस्टाइल में थोड़ा सा बदलाव भी लेके आ सकते हैं। दिन को और अच्छा बनाने के लिए कुंभ राशि वालों, गाय को हरी घास खिला दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर तीन रहेगा, लकी कलर रहेगा पीला आपके लिए। बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की। मीन राशि वालों, मानसिक उलझन रह सकती है, दफ्तर का माहौल सुधर सकता है, और एक बात को समझिएगा, आज पहला चंद्रमा यानी कि आपकी राशि का चंद्रमा, इसलिए डेलीरियम की स्थिति रह सकती है, कुछ कंफ्यूजन रह सकता है। दफ्तर में सभी कामकाज से प्रभावित होंगे, मन लगा के काम कीजिए आप। अध्यापक जो है इस राशि के, उनकी इनकम में बढ़ोतरी के योग है, ऑनलाइन कोचिंग भी शुरू कर सकते हैं। जीवन साथी से बहसबाजी के योग हैं, सावधान रहें, शांत रहें और एक विशेष काम करें, कागज़ पर बुम, ये बुद्ध का बीज है, ये लिखकर तुलसी पर चढ़ा दीजिए, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर सात रहेगा, लकी कलर रहेगा सिलेटी आपके लिए। तो दोस्तों, अब समय है आज के स्पेशल उपाय का। वो स्पेशल उपाय जो आपको हर क्षेत्र में, स्पेशली कामकाज के क्षेत्र में तरक्की दिलाए, सफलता दिलाए। देखिए, पंचमी का दिन है, शिव पंचमी, सावन की पंचमी, और विशेष तौर से पंचमी पर बुधवार अगर आ जाता है तो विशिष्ट पद्म योग का निर्माण हो जाता है। लेकिन ये पद्म योग है सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट तक ही, इसलिए इस उपाय को सुबह ही कीजिए। कई लोगों ने मुझसे कहा है कि आप समय भी बता दीजिए कि किस समय उपाय करना है, तो बिल्कुल, तो सुबह के समय में आपको शुभ मुहूर्त दिया गया, उस समय पर करें ये उपाय और निश्चित रूप से कामकाज में, प्रोफेशन में, करियर में सफलता ज़रूर मिलेगी। क्या करना है आपको, पांच दुर्वा ले लीजिए। दुर्वा मतलब हरी दूब, किसी भी गार्डन से, लॉन से ले लीजिए और उसको मौली में बांध लीजिए, और ऐसी मौली में बांधिए ताकि थोड़ी सी बड़ी हो। अब शिवालय जाइए, सावन है, पंचमी का दिन है, शिव पंचमी का दिन है, शिवलिंग की पूजा पाठ कीजिए। जो भी आपको अच्छा लगे, धूप दीप पुष्प गंध नवैद चंदन से त्रिपुंड वगैरह बना दीजिए, थोड़ा सा अक्षत चढ़ा दीजिए और उसके बाद एक मंत्र का जाप करते हुए ये जो मौली के साथ में पांच दुर्वा आपने बांध रखी हैं, इसको शिवलिंग पर बांध दें, भोलेनाथ को बांध लें अपने वचन में। और मंत्र क्या है? मंत्र शिवपुराण से लिया गया है और मंत्र है ओम सर्व कर्मणे नमः। ओम सर्व कर्मणे नमः, यानी कि सभी कामों को उज्जवल करने वाले समस्त ब्रह्मांड के एकमात्र अधिकारी परमेश्वर शिव, आपको नमन है। इसका मतलब यह है। और फिर देखिए, हर कामकाज में आपको निश्चित सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ में कि हम सभी का भविष्य उज्जवल हो। नमस्कार, नमः शिवाय।